पल्लो लटके रमारो पल्लो लटके जरासा जरासा तेलो हो जबालू दुला गौतम भी है तयार लेकिन शादी की क्या है तैयारी मेहनी संगीत में स्मृति क्या पहनेगी कैसा होगा स्मृति का लुक और इसलिए स्मृति खन्ना स्पा में खुद को सजा रही है अपने नाखुनों को सबा रही है ले रही है खास तरे की वैक्स तरबी और कर नहीं अपनी शादी की शॉपिंग साजबो बेटिया आज आपको मिला रहा है शादी के इस महीने में एक और होने वाली दुलहनिया से तिनकी शादी इसी महीने नवंबर में है और ये है स्मृति खन्ना जिहां मेरी आशिकी तुमसे है की रितिका और सीरिल कसम की मलिका अब रेयर लाइफ में गौतम गुपता के साथ कर रही है शादी और शादी से पहले दुलहन पहुची साजबो बेटिया के साथ अपने शादी के कपड़ों की शॉपिंग करने मेहनी संगीत और तमाम occasions के लिए स्मृति ने खरीदे कपड़े और साथ साथ किया एक beauty भरा day out जहां उन्होंने कराया manicure, pedicure और एक wax treatment तो चलिए साजबो बेटिया के साथ मिरते हैं स्मृति से ब्राइट भी कितनी nervous excited हो आप अभी excitement का तो time ही नहीं मिला है अभी फिलहाल तो सिफ nervousness है there is so much to do और so much to do में 90% काम shopping ही होती है so basically अभी तर clothes भी नहीं final ही जुल्डी भी नहीं final ही इतना कुछ है और 15 दिन भी नहीं रहते so I have to do a lot of things तो बहुत ही अभी फिलहाल तो मतलब भागदोर जादा है excitement तो शायद बाद में होगी जब सारे काम हो जाएंगे complete हमेशा एक friend होता है जो हमेशा आपको shopping में help करता है और आपकी जो sorry problems है और सारी आपको help करने के लिए तो थोड़ा relax तो अभी होना बनता है अभी I think this session के बाद थोड़ा तो मैं relax हो जाओंगी हम एक बहुत ही अच्छे से store पे आएं जहां मैं already बाहर से देख रहे हूं कि मुझे क्या-क्या खरीदना है तो I am very excited and thank you to your team कि आप लोग आ गए है चलो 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 को तेरी आदत है स्मृति अपनी शादी की shopping के लिए पहुंची मुंबई के कल की store में जहां पर wedding collection के तमाम options available है लेकिन स्मृति को चाहिए कुछ खास जो वो अपने खास-खास occasions में मुझे for sure अपनी हल्दी महंदी के लिए तो I want something in yellow तो वो तो पका उस पे तो focus है और शादी outfit thankfully एक outfit है जो sort हो चुका है already उसके इलावा मुझे बाकी सारे functions के लिए outfits चाहिए तो either mehendi के लिए शायद में mehendi green देख सकती हूँ और हल्दी के लिए yellow तो यह तो बिलकुल priority पर है क्योंकि यह functions वैसे भी शादी से भी पहले है तो वो तो सब यह colors तो मतलब कोई भी लड़की बहन लेप अच्छी ही लगेगी तो यह तो इतना pretty lehenga है और excited तो मैं हमेशे ही हो जाती हूँ दूलन बन के वह तो मैंने सारे colors की दूलन बनी उस color की नहीं बनी थी and this color also I'm liking a lot so very pretty lehenga it has this lot of gota patti also and sequence and dabka everything I think a mix of all at work तो बहुत ही pretty है मझे से अभी से bridely feeling आतो गई है इसको पहन के लेकिन जब real actually दिन पर मैं ready होँगी तब पता नहीं कैसा feel करूँगी और आखिरकार मिला उन्हें ये जोड़ा लेकिन स्मृति को तलाश है अपने महंदी और हल्दी वाले दिन एक खास तरह की yellow dress और आखिरकार उन्हें मिली ये dress लेकिन अभी confusion जा रही है क्योंकि स्मृति को एक और yellow dress पसंद आई इसलिए ये वाली पसंद करें या पहले वाली अब मैं बहुत confused हो गई हूँ क्योंकि मुझे ये भी बहुत प्रिटी लग रहा है अब मैं सोच रही हूँ कि मैं वह बला yellow पहन हूँ ये वला yellow पहन हूँ अब confusion तो वर्ती जा रही है जितने सादा कप्ड़े ट्राइ करूंगी क्योंकि यहाँ सारे आउट्फिस इतने सु अंदर आउट्फिट है बट कन्फूशन हो रही है सूट और लेहंगा ओन दे मेहंदी डेग वैसे दुलंस्पिती ते जानते हैं कि आखिर क्या क्या फंक्शन होगे इनकी शादी में एक पूजा है जो घर-घर के लोग करते हैं और बादम के घर पर अलग से पूजा है उस में जोन में आ दर सल शादी के दिन सुबह थे जिति ह्मामा जी चूरा परनाती है और साथ में हल्दी ही लगाते हैं थे लाओ घाल दीक वाल गई लगाते हैं और सब लोगर लोगक लेकर थे के बाद the wedding reception is the next day which is a formal big function I'm sure काफी industry के भी आपके दोस्त यार सब आने वाले हैं तो कितना grand reception हो गाई है शादी तो as I said is a simple affair हमारे families है और very close friends जो बच्पन के friends and all है और reception पे तो हाँ of course all the friends will be invited बन जातू मेरी रानी तेनु महले दवादूंगा बन मेरी महभूबा में तेनु ताजपवादूंगा वैसे स्मृति तो यहाँ शादी की शॉपिंग कर रहे हैं लेकिन दूले राजा यानि गौतम गुपता कहां पर है आरे functions की भागदूर वो भी अकेले कर रहा है तो it's fine weave हमने थोड़ा थोड़ा काम एक दूसरे के लिए उपर सॉप दी है कि this is your duty you finish this work and I'll finish this अगर हम लोग दोनों हर जगा जाएंगे तो आधे काम हो पाएंगे इस से चाहे की वह आधे काम कर ले मैं आधे काम करेंगो और स्षादी एक्षर बहर Dopohi Marneke pasture कहीं नभ्व चेहरा और नुरानी कहीं कहीं दिल वाली बाते भी ना ना वह सजरी जावानी कहीं जग घुमे आथार जैसा ना कोई जग घुमे आथार जैसा ना कोई यानी सीरल ने बना दी कौतम और स्पिति की जोडी वी अद बेन तोगेधर फर नॉट इवन एन यूर तो उसके बाद अब देखने हैं कि अपनी वेडिंग के में दिन स्मृति क्या ड्रेस पहनने वाली है और स्टोर में क्या ढून रही है आखिरकार खताम हुई स्मृति की शॉपिंग लेकिर अभी कुछ और बाकी है हम यहाँ पे थोड़ा रिलाक्स करने के लिए और थोड़ा पैंपरिंग के लिए आया है तो अब मैं यहाँ पर बैठ के अपने नेल्स को ग्रूम करने बादी हूं पैरों के और हाथों के जो हर ब्राइट को करना ही होता है और पर आम बरी एक्साइट इस नेल्स पा के बारे में बहुत कुछ सुना हुए सब्सक्राइब के अपने बारे माल के नेल्स पा में जहांकि नेल आर्ट मशूर है फाइनली मैं हौट सीट पे बैठ चुक हूँ और यहां बैठ के सब कुछ मेरा नेल्स को ग्रूमिंग होने वाली है जैसे कि आप देख रहे हो अभी नेल्स इतने कुछ खास हालत में नहीं है बट अब जो जो हम करने वाले है वो आप देखेंगे और हम मज़े लूटेंग बिगला पिया पे अटिटूड वख रा जू में ऐसे ना रोकी जाए ओ जदो नचे बेबी सज धच लगदी है खाई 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 जदो नचे the peach shade for my hands, nails, and for my toenails I think I will go with a brighter, slightly brighter pink, I think this or this I am still confused. इस अच्छा है, कि ए? In fact my mother said that, तुम एक महिने तक गही की पिन्या काओ, I said, relax, ऐसा कोई ब्राइण हा करती है कभी, but I am having my normal diet, किया दे? पहला के lights to fly, दुनिया पुल पुल करे, keeps on trying, मनवा पंख फैला के lights to fly, दुनिया पुल पुल करे. आज कल सच में, सिंद की है टेच में, दुनिया भी है वाली, like a sahih ली, नम हो के बस में, सपनों के चश्म में, पेरो में हो जाएं हातों के बाद बारी है पेरो की, वैसे स्वीती ने यहां पे लिया हातों और पेरो के लिए खास treatment, जो वाक्स से होता है. यहां पे बहुत ही इंट्रिस्टिंग चीजे हो रही है मेरे साथ, I've never done this one before, the paraffin wax pedicure, it's a very interesting and nice looking concept, बहुत मसे आ रहे है, यहने कुछ वार्म वाक्स डाला है मेरे पाओं पे, and then they've nicely wrapped it like a, with a gift wrapping paper sort of thing, good fun, and nails पे तो बहुत ही प्यारा सा कुछ कुछ कलर लगाया है, which is like a glittery light pink color, and my wedding outfit कुछ कुछ ऐसा ही है, so I think यह काफी अच्छी से मैच करेगा, I'm loving this, and these are wax nails, basically, wax, gel nail paint, sorry, and यह काफी दिन तक स्टे करता है, as compared to अपना नॉर्मल nail paint, जो तीन चार दिन में चिपोने लग जाता है, and this one stays for good 2-3 weeks at least, so yeah, good fun. भूख लगी, भूख लगी, भूख लगी, वैसे अपने इस day out में, स्पृती ने juices और breakfast का भी मजा उठाया, यानि पैंपरिंग की पैंपरिंग, साथ-साथ थोड़ा चिलाओ भी, मुरगे की बांग, हमें को हर गी गुख लगी. हाँ, हैंज तो पहले ही complete हो चुके है, यह देखिए, nails, थोड़ा सा light pink color में, glittery, glittery, मैने nails रखाय, I think it will go well with my wedding dress, और पावव भी complete बस होने वाले है, last final coat चल रहा है, top coat, और वो भी pink color में ही रखाया है मैंने, but without any clitor and बहुत ज्यादा मज़ा आया of course too much pampering and you know, relax होगी body थोड़ी सी with their foot massage and everything और अच्छा बहुत थांक्यू, लटिकाँ तो यू फाइनली स्मृतिका यी beauty बरा day out हुआ पुरा और चमक गए है उनके नाखूल और साथ-साथ उनकी सारी टेंशन और स्ट्रेस हो गया है काफूर थांक्यू फो सपोर्टिंग मी always and आप लोगों की वज़े से हमारे इतने सारे शोर्स सक्सेस्पल हुएं और आप लोगों की वज़े से मैंने मेरी आशी की तुम से ही किया था वहीं पर मुझे गौतम मिला और उसी की वज़े से अद मेरी शादी भी हो रही है तो थांक्यू सो मच्छ भाई शादी से पहले की टेंशन से स्मित्र ने रिबन दी जात तो पाली लेकिन अभी लास्ट मिनट शादी की छोट यूरी टेंशन नहीं पाकी है लेकिन दुलहर दुलहन की प्लानिंग परफेक्ट है फाई नो कुछ-कुछ तो मतलब पूरा तो नहीं हुई अभी ब्राइड नहीं बनी लेकिन काफी दयारी तो हो ही गई हमारी शॉपिंग भी कर ली और हैंड और नेल स्पा के साथ सब कम्लीट भी गड़ लिया तो ग्रूमिंग भी काफी हद तक हो ही गई है हमारी थोड़ा बहुत काम बाकी है वो भी हो ही जाएगा तो आई थिंग अभी आप D-Day के लिए काफी एक्साइट और और अलसे तो रेडी है अब एक्साइटमेंट भी अबढ़ रही है वही है आप दू आप ब्रेसे जाएगा कि अब अब आजए 1 थिह सब कैसे होगा और जैसी जैसी हो रहा है तो आजी हो ही जाएगा आज हमारी कंपनी अच्छी लगी हो आज हमारी कम्पनी द्टी लगी हो और आपको हम सब की बहुत दुआएं लगेंगी Thank you Latika Happy married life, make you have a good happy marriage Thank you And I will see you all at my wedding And of course these people are there to cover it So आपको सब कुछ दिखने के लिए मिलेगा Wedding में क्या-क्या होने वाला है And और साथ हाज शादी के लिए Dhulanspreeti और धूला कौतब है तयार Umay Sinatika Bandit के साथ Hashtag Biro